दोस्तों, रवीश कुमार ने जब एनडीटीवी से इस्तीफा दिया था तो कुछ गोदी मीडिया जो है उछल उछल कर बता रहे थे कि अब रवीश कुमार जो है सड़कों पर आ जाएंगे, रवीश कुमार का करियर खत्म, रवीश कुमार जो है अब पत्रकार नहीं बल्कि जो सरकार, जो विपक्ष है उसकी आवाज बनेंगे। कुछ ने तो ये तक कहा कि विपक्ष पार्टी ज्वाइन ना कर ले, कांग्रेस ना ज्वाइन कर ले, आम आदमी पार्टी ना ज्वाइन कर ले। इस तरीके की तमाम खबरें गोदी मीडिया की तरफ से ट्विटर अकाउंट के जरिए शेयर किया गया। गोदी मीडिया के जो गोदी पत्तलकार है, जो हर वक्त आका की गुणगान में लगे रहते हैं, चरण वंदना करने में लगे रहते हैं, लेकिन आज उनके लिए ऐसा झटका लगा है दोस्तों, ऐसी झटका वाली खबर सामने आई है जिससे गोदी मीडिया भी सोचता होगा कि वो किस कदर जो है चाटुकारिता करते करते इतना नहीं कमा पाए जितना रवीश कुमार अपने इकलौते चैनल से कमा बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों, रवीश कुमार ने जिस वक्त एनडीटीवी छोड़ा था उसके बाद अपना चैनल जो है उसकी शुरुआत की थी और धीरे-धीरे ये चैनल कुछ ही महीनों में कई मिलियंस सब्सक्राइबर्स जो है रवीश कुमार के साथ जुड़ गए। जो उनके चाहने वाले थे, जो रवीश का रिपोर्ट देखते थे, रवीश की खबरों को देखते थे, वो रवीश कुमार के यूट्यूब चैनल पर आ जाने से इतने ज्यादा खुश हुए, इतने ज्यादा खुश हुए कि महीनों में 4 मिलियन से ज्यादा उनके सब्सक्राइबर्स हो गए। अब उसी रवीश कुमार को लेकर उनके चाहने वाले और कुछ लोग जो है ट्वीट करते हुए ये जानकारी दे रहे हैं कि जितना रवीश कुमार एनडीटीवी के रहते हुए पत्रकार नहीं कमा पा रहे थे, वो महीने में कमा पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप ये खबर देखिए शम्स तबरेज का। रवीश कुमार को लेकर इन्होंने खबर छापी है और लिखा कि आत्मनिर्भर रवीश कुमार। जो लोग रवीश कुमार के चले जाने के बाद जाने के बाद ये तंज मार रहे थे कि अब रवीश के चाहने वालों को चंदा इकट्ठा करने की जो है रवीश कुमार चैनल खोलना चाहेंगे। रवीश कुमार चैनल खोलने के लिए चंदा इकट्ठा करेंगे, मांगेंगे कि मुझे चंदा दे दो, जहां वो अपनी क्रांति कर सके। उनकी जानकारी के लिए मैं बतला दूं कि रवीश को इसकी जरूरत नहीं पड़ी है, क्योंकि रवीश कुमार जो है जिस तरीके से कमा रहे हैं वो साफ तौर पर नजर आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस खबर के अकॉर्डिंग अगर बात की जाए तो रवीश कुमार जो है महीने का 9 लाख रुपए से ज्यादा जो है कमाई कर रहे हैं। अब आप सोचिए, जो गोदी पत्तलकार गोदी में बैठकर चाटुकारिता करते हैं वो भी इतना नहीं कमा पा रहे हैं जितना अकेले रवीश कुमार जो है कमाई के मामले में तमाम गोदी पत्तलकारों को पछाड़ते हुए नजर आ रहे हैं। ये लोग तो अपना जमीर बेचकर चाटुकारिता कर रहे हैं, आका आका हुजूर हुजूर कर रहे हैं, लेकिन साफ तौर पर रवीश कुमार जो जिस तरीके की खबरें वो हमेशा दिखाते हुए नजर आए हैं, सरकार से सवाल पूछा है, सरकार की गलत नीतियों पर खुलकर आवाज उठाई है, तो उसी तरीके से रवीश कुमार ने किसी की चरण वंदना करनी जो है वो नहीं सोची कि हम चरण वंदना करके अच्छा करोड़ों कमा सकते हैं। उन्होंने सच्चाई का साथ दिया, उन्होंने पत्रकारिता का जो धर्म है वो निभाया और आज वही धर्म जो है उनको किस कदर सपोर्ट और साथ मिल रहा है वो साफ तौर पर इस खबर से आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब एक और खबर दोस्तों भड़ास पर छपी है और भड़ास की खबर ये बताती है कि रवीश कुमार यूट्यूब से हर महीने 9 लाख रुपए कमा रहे हैं। ऐसी जानकारी भड़ास पर छपी एक खबर के मुताबिक बताई जा रही है। तो देखिए, ये लिखते हैं कि जो लोग रवीश कुमार को एनडीटीवी से चले जाने के बाद ये तंज मारते थे कि अब रवीश के चाहने वालों को चंदा इकट्ठा करके रवीश कुमार के लिए एक चैनल खोलना चाहिए जहां वो अपनी क्रांति कर सके, उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि रवीश कुमार जो है उनको इस चीज की जरूरत नहीं है। वो इकलौते ऐसे एंकर हैं, उनके वीडियो में मिलियंस में व्यूअर्स देखते हैं, मिलियंस में उनके सब्सक्राइबर्स के साथ साथ उनके व्यूअर्स भी हैं जो उनके वीडियो को पसंद करते हैं। अब देखिए, ये बता रहे हैं कि 3 जून से अब तक उनके कुल 85 वीडियोस को 10 करोड़ से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं। 48 लाख लोग उनके चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं। और रवीश कुमार की कमाई कितनी हो रही है? यूट्यूब ने रवीश कुमार के चैनल को बी प्लस कैटेगरी में रखा हुआ है। इसके मुताबिक रवीश कुमार हर महीने लगभग 10,800 डॉलर यानी कि 8,80,000 रुपए कमा रहे हैं। और आगे लिखा जा रहा है कि इतना तो शायद एनडीटीवी ने भी नहीं दिया होगा जितना वो घर बैठे कमा रहे हैं। अब कोई ठीक ठीक ठाक पत्रकार टीवी न्यूज चैनलों का मोहताज नहीं, और वैसे भी चापलूस चैनलों को अब देखता कौन है, धौंस खत्म है इन बिके हुए चैनलों की। वेल डन रवीश कुमार। तो इस तरीके से इन्होंने सब कुछ सामने से लाकर रख दिया है कि कैसे जो है इनकी हवा टाइट हो गई है। जो खुश हो रहे थे कि रवीश कुमार का अब कुछ नहीं होगा, वो अब इस चीज को देखकर सुनकर जरूर सदमे में हो सकते हैं। एक तरीके से ये भी कह सकते हैं दोस्तों कि गोदी मीडिया खुद रवीश कुमार की, की को लेकर जो अफवाह फैला रही थी, गलत गलत जो उनको लेकर बातें कर रही थी, वो गोदी मीडिया जो है अब खुद सड़कों पर आ गई है। वो अपना ठिकाना करे कि हम इतनी चाटुकारिता करते हैं फिर भी क्या मिलता है, कुछ पैसे। चाटुकारिता में दिन रात लगे रहते हैं अपना जमीर बेचकर, जनता को खबर दिखाने की बजाय जनता से ही उल्टा सवाल, जनता को ही ना जाने क्या क्या बोला गया है गोदी चैनल्स पर, किस तरीके से जनता को ही गाली दिया गया है। अगर रोजगार मांगने जाओ तो जनता को उल्टा बोल दिया जाता है कि वो कितने निकम्मे हैं, वो सरकारी नौकरी जो है वो करने के लिए कितने उत्सुक है, वो अपने ऊपर का जो है आत्मनिर्भर बनना नहीं चाहते हैं। किसी ने विपक्ष को वोट देके जिता दिया तो उसको गाली देना शुरू कर दिया। तो ये स्थिति है गोदी चैनल्स की दोस्तों, कि गोदी मीडिया को सिर्फ और सिर्फ अपने आका की ही पड़ी है, बाकियों की नहीं पड़ी है। और आका की पड़ी है तो आप सोच ही सकते हैं कि आका को खुश करने के लिए क्या कुछ इनके तरफ से किया जाता है, कैसे कैसी खबरें दिखाई जाती है, ये किसी से दबा छुपा नहीं है। आगे दो, दोस्तों देखिए, वैभव शुक्ला जो है वो लिखते हैं कि 3 जून से अब तक रवीश कुमार एनडीटीवी कुल 85 वीडियो उसको 10 करोड़ का से ज्यादा व्यूज मिल चुका है, ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से भड़ास फॉर मीडिया ने इस खबर को छापा था। तो ऐसी जो खबरें हैं दोस्तों आपके सामने है। अब देखिए, दैनिक भास्कर भी लिखता है कि 20 जनवरी को जेएफएल में हुए सेशन का वीडियो, रवीश कुमार बोले इंसाफ की उम्मीद जिस इमारत से है उसी के दरवाजे खिड़कियां खोल ली गई है। तो इस तरीके से रवीश कुमार को लेकर भी खबर चलाई गई थी कि उन्होंने अपने जो इंटरव्यू दिया था उसमें अपनी पूरी बातें खोल कर रखी थी कि जिस इमारत से इंसाफ की उम्मीद है उसी के दरवाजे खिड़कियां खोल ली गई है। तो इस तरीके का जो लगातार रवीश कुमार अपनी शो में, अपनी खबरों में बताते रहते हैं, जन के मुद्दे उठाते रहते हैं, उसको देखते हुए दिन दोगुनी रात चौगुनी किस तरीके का तरक्की जो हासिल कर रहे हैं रवीश कुमार, वो आपके सामने है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।